सो नाउ आपके सामने एक तस्वीर है और एक्चुअल में ये तस्वीर है न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज की और ये उस दिन की तस्वीर है जब New York stock exchange crash कर गया था। और ये स्टॉक मार्केट में जिस तरीके से भड़बड़ दिख रही है वो अब यहाँ पर कहीं ना कहीं सच्चाई में दोबारा बदलती हुई नजर आ सकती है। 21 September, जी हाँ, 21 September की ओर आपको ध्यान दे, देना चाहिए। 21 September फेड की मीटिंग और इस मीटिंग पर रहेगी पूरे global market की नजर। एक्चुअल में ज्यादा से ज्यादा global market जो है वो 52 वीक लो के आसपास ही है, लेकिन दिक्कत जो है, दिक्कत भरा समय जो है वो इंडियन स्टॉक मार्केट में आ सकता है। और एनालिस्ट जो अभी कभी पॉजिटिव थे अब तुरंत उन्होंने गाड़ी बदल ली है, वो बैठ चुके हैं एक्चुअल में नेगेटिव वाली गाड़ी में। और भैया एक सबसे बड़ा यहाँ पर जो है एक गिरावट आई थी 1929 ग्रेट डिप्रेशन। यहाँ पर एटलीस्ट यहाँ पर कुछ ऐसा रहा था कि 400 पॉइंट ही आपका एक्सचेंज का जो प्राइस है वो बचा था स्टॉक मार्केट का अमेरिका में। और उसके बाद 2000 और उसके बाद 2008 की मंदी और 2009 और उसके बाद इस वक्त कोरोना से हम जूझते हुए नजर आए। उसके बाद अब यहाँ पर दिक्कत बहुत बड़ी सामने है क्योंकि इन्फ्यूज़न यहाँ पर बहुत ज़्यादा हो गया था, इकोनॉमी के अंदर पैसा डाला जा चुका था। अब वही चीज़ दिक्कत बन के सबके साथ में आ रही है। हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम इसलिए नहीं आई क्योंकि यहाँ पर सरकार ने जो है वो किसी की भी जेबें नहीं भरी थी इंडिया के अंदर, लेकिन बाहर जो है वो ज़्यादा जेबें भरती थी। अब एक्चुअल बाहर प्रॉब्लम क्या, आप सोचते होंगे कि इतना क्या प्रॉब्लम है कि इंडिया को रिलेट नहीं कर रहा है इस वक्त, लेकिन करना चाहिए। तो आज Nifty जो है वो 2% के आसपास टूटता हुआ नजर आया, जबकि ग्लोबली इतना कमजोर नहीं था बाजार, लेकिन फिर भी आज यहाँ पर गिरावट हमको देखने को मिली। यानी कि ये पता है किसका चाल है, ये है आपका एफ I S का। जी हाँ, अब उनका टाइम आ गया है, एफ I S का टाइम आ गया है। अब 21 September आ रही है और एफ I S यहाँ पर जो है अब भड़बड़ा कर पोजीशन बनाना स्टार्ट करें कि किस तरीके से टैकल करना है इसको। और यहाँ पर कोई बड़ी बात नहीं है, जिस तरीके से हमने कुछ दिन, दो चार दिन पहले हमने डाउ और नास्दाक को हमने एटलीस्ट यहाँ पर जो है 5% डाउन जाते हुए दिखा, 2020 की सबसे बाद सबसे बड़ी गिरावट रही थी। और यहाँ पर ना आप ध्यान रखिए, एक वक्त में जब इकोनॉमिक डेटा इतना मजबूत आया, जब जीडीपी डेटा मजबूत आया था वहाँ का, माफ़ कीजिएगा रिटेल इन्फ्लेशन का डेटा जब आया था डाउ का 4 दिन पहले, तो यहाँ पर जो है इतने बड़ी गिरावट हमको देखने को मिली। सिंगल डे 5% टूट गया था नस्दाक, कोई बड़ी बात नहीं। 21 September को इससे ज़्यादा बड़ी गिरावट देखे और पूरा global market में पाँच पाँच सात सात परसेंट की गिरावट हमको देखने को मिले और वो गिरावट इसमें भी पॉसिबल है। और वो इसलिए भी पॉसिबल है क्योंकि डाउ देखिए वो तो भैया अपने 52 वीक लो पर खड़ा है, वो तो टूटने के लिए तैयार है, लेकिन एक्चुअल में 52 वीक हाई पर कौन खड़ा है? सिर्फ अकेले हम। अब अगर किसी को नहीं पता तो 21 September को है क्या एक्चुअली है इंटरेस्ट रेट, जिस तरीके से हमारे आरबीआई आरबीआई जो है वो रेपो रेट के लिए मीटिंग रहती है, आरबीआई की मीटिंग होल्ड होती है। वैसे ही अमेरिका में फेड की मीटिंग है और फेड इस वक्त जो है वो बहुत चिंता में है। इकोनॉमी डेटा बहुत स्ट्रांग है, इसके बावजूद यहाँ पर जो इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा मजबूत है, उसके साथ साथ तो इकोनॉमिक डेटा बहुत मजबूत है, इन्फ्लेशन भी मजबूत है, तो उसको टैकल कैसे किया जाए, कितने इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जाएं जिससे ये टैकल होगा। और यही सबसे बड़ी चिंता की बात है, कितना इंटरेस्ट रेट बढ़ाने वाला है, पॉइंट सेवेंटी फाइव, पता नहीं, क्योंकि स्ट्रिक्ट एक्शन के लिए कह दिया है, जो हो सकता है वो ये करने के लिए तैयार। तो अभी तक किसी को पता नहीं कि एक परसेंट बढ़ने वाला है या पॉइंट पचहत्तर बेसिस पॉइंट बढ़ने वाला है यहाँ पर इंटरेस्ट रेट। और अगर एक परसेंट बढ़ा दिया, may be may be ten percent chance है कि एक परसेंट से ज़्यादा आपका बढ़ता हुआ आए, वन परसेंट से एबव यहाँ पर अगर निकलता हुआ आएगा तो ये स्टॉक मार्केट को बहुत बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा सकते हैं। अब ये तो 21 तारीख ही बताएगी जब फेड बोलेंगे और उसके बाद मार्केट पर हमें रिएक्शन तुरंत देखने को मिलेगा। फेड क्या बोलेंगे, कैसे बोलेंगे नहीं पता एक्चुअल में, लेकिन वो स्टॉक मार्केट में किस तरीके के रिएक्शन देखने को मिलेगा ये देखना बनता है कि भैया 21 तारीख को क्या होने वाला है, क्योंकि ये सस्पेंस की बात है, किसी को नहीं पता पाँच परसेंट ऊपर होना है मार्केट या पाँच परसेंट नीचे, लेकिन होगा तो बहुत बड़ा होगा। और चिंता की बात तब और आ जाती है जब हम देखते हैं कि यहाँ के जो इन्वेस्टर हैं, यूएस के जो इन्वेस्टर हैं, बड़े बड़े इन्वेस्टर हैं, उन्होंने अपनी होल्डिंग खाली कर दी है। एक्चुअल में रियलिटी बात यह है, बहुत लोग मान के चल रहे हैं कि कोरिलेट नहीं कर रही है इकोनॉमी के साथ बहुत सारे डेटा, जिसकी वजह से क्रैश आ सकता है। अब क्रैश का मतलब क्या है? क्रैश का मतलब यह है कि 20 परसेंट से 30 परसेंट के आसपास क्रैश आ जाना, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं, 30 परसेंट मार्केट का। और अगर Nifty भी इसके साथ साथ देता है तो अगर यहाँ पर 20 परसेंट करेक्शन आता है Nifty के अंदर, तो आप समझ के चलिए Nifty चौदह हजार, चौदह हजार Nifty और चौदह हजार इंडेक्स का प्राइस रह जाएगा। उस वक्त पता नहीं किस तरीके की हालत होगी, जबकि हमें इस वक्त इस वक्त पंद्रह हजार पाँच सौ, पंद्रह हजार सात सौ के आसपास होना चाहिए था। लेकिन यही दिक्कत की बात है, जिस तरीके से मार्केट में यहाँ पर पैसा डाला गया जानबूझकर एफ I S की तरफ से पैसा कमाने के लिए, वो अब हम सब रिटेल इन्वेस्टर को भुगतना होगा। तो 21 तारीख को तैयार रहिए, 21 तारीख को क्या होना है, कैसे होना है, ये अभी तक समझ नहीं आ रहा है, लेकिन होना तो कुछ है भाई। सो let's see, देखते हैं क्या होता है। उसका रिएक्शन हमको global market और हमारे मार्केट पर दिखने लगा 21 September से पहले। आज फ्राइडे का दिन है, सैटरडे संडे और मंडे ट्यूसडे के बाद 21 तारीख वेडनेसडे, और वेडनेसडे की शाम को फेड की मीटिंग स्टार्ट होगी। थर्सडे को हमको रिएक्शन देखने को मिलेगा। तो देखते हैं मार्केट के ऊपर बियर आने वाला है या बुल का पलड़ा भारी होने वाला है। Let's see, ये सस्पेंस वाला टाइम हमें कुछ ही दिन में अनसस्पेंस करने वाला है।
सारी बातें हमारे सामने खुलने वाली हैं। इस वीडियो को बनाने का मतलब ये नहीं है कि आप कॉल पुट में ट्रेड करने लगे। इस वीडियो को बनाने का मतलब है कि आप अपने आप को प्रोटेक्ट करने की तैयारी कर लें। अगर ऐसा कुछ होता है तो प्रोटेक्ट आप रहेंगे, अगर आपके पास स्ट्रेटेजी रहेगी तो। स्ट्रेटेजी पर वर्क करिए, जो भी होना है, चढ़ना है, गिरना है, जो भी होगा वो इक्कीस तारीख को पता चल जाएगा। तो उम्मीद है आपको मेरी बात बहुत अच्छी लगी। अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और आप दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।